नमस्कार साथियों, आज की महत्वपूर्ण एग्रीकल्चर प्रश्नोत्तरी में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पशु विज्ञान से संबंधित वन लाइनर क्वेश्चंस, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले नाम आता है भैंस के खीस अर्थात कोलेस्ट्रम में प्रोटीन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो ये होती है इक्कीस पॉइंट चार प्रतिशत, ठीक है। दूध में उपस्थित कुल प्रोटीन का कितना प्रतिशत भाग कैसिन के रूप में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है अस्सी प्रतिशत, ठीक है। दूध में उपस्थित जो कुल प्रोटीन होता है उसका जो कैसिन प्रतिशत है वो पाया जाता है अस्सी परसेंट, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट। फिर बात करते हैं दूध का सबसे ज़्यादा परिवर्तनशील अवयव कौन सा है? सबसे ज़्यादा परिवर्तनशील, ठीक है, परिवर्तित हो जाता है तो वो है वसा, ठीक है, फैट। जो फैट आती है अपने दूध की वही सबसे ज़्यादा परिवर्तनशील होता है, क्योंकि कभी कभार दो भी आती है, कभी सात भी आती है, कभी चौदह भी आ जाती है, तो सबसे परिवर्तनशील अवयव वसा हो जाएगा, ठीक है। फिर बात करते हैं भैंस, भेड़ एवं बकरी के दूध में वसा रहित ठोस पदार्थ जिसे एस एन एफ कहा जाता है, वसा रहित ठोस पदार्थ एस एन एफ की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो ये होती है नौ प्रतिशत, ठीक है। नेक्स्ट, गाय के दूध में वसा रहित ठोस पदार्थ एस एन एफ प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो गाय के दूध में होती है आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत, ठीक है। तो भैंस, भेड़ और बकरी इनमें होती है नौ प्रतिशत एस एन एफ, और गाय का दूध जो है उसमें एस एन एफ होता है आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत, ठीक है, पाँच परसेंट कम होता है। नेक्स्ट, भेड़ में सामान्यतः वर्ष में कितनी बार ऊन की कटाई की जाती है? तो भेड़ जो होते हैं उनकी एक वर्ष में कटाई की जाती है दो बार, ठीक है, दो बार की जाती है वर्ष में दो बार, छः महीने के अंतराल में। फिर बात करते हैं दूध का सबसे कम परिवर्तनशील अवयव कौन सा है? सबसे कम परिवर्तनशील तो वो हो जाएगा दुग्धम, ठीक है, जिसे लैक्टोस कहा जाता है। तो सबसे ज़्यादा परिवर्तनशील हो जाएगा वसा, जिसे अपने फैट के बारे में बात की थी अभी, और सबसे कम परिवर्तनशील अवयव जो है वो हो जाएगा दुग्धम, ठीक है, लैक्टोस। फिर बात करते हैं दूध की किस प्रोटीन का पाचन नहीं होता है? दूध में कौन सी प्रोटीन है जिसका पाचन नहीं होता है? तो वो है इलास्टिन प्रोटीन, बहुत इंपॉर्टेंट है, इलास्टिन प्रोटीन जो है जिसका पाचन आसानी से नहीं होता है। फिर बात करते हैं बकरी की वह नस्ल जो अलवर के राठ क्षेत्र में दूध के लिए पाली जाती है। बकरी की कौन सी नस्ल है जो अलवर के राठ क्षेत्र में दूध के पर्पज से पाली जाती है? तो वह है जखराना, ठीक है, जखराना जो है बकरी की नस्ल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा आप, ठीक है। जखराना जो है वो अलवर के राठ क्षेत्र में दूध के लिए पाली जाती है, ठीक है, दुधारू नस्ल की नस्ल की है ये जखराना। फिर बात करते हैं भेड़ की नाली नस्ल राज्य के किस क्षेत्र में पाली जाती है? तो राजस्थान में ये पाली जाती है हनुमानगढ़ जिले में, ठीक है, भेड़ की जो नाली नस्ल है वो हनुमानगढ़ जिले में पाली जाती है। नेक्स्ट, मोरक्को लेदर बनाया जाता है, तो मोरक्को जो लेदर है वो बकरी की त्वचा से बनाया जाता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बकरी की त्वचा से मोरक्को लेदर का निर्माण किया जाता है। भेड़ के शरीर का रंग सफ़ेद परंतु आंखों के चारों ओर भूरे रंग का घेरा किस नस्ल की प्रमुख विशेषता है? तो ये जो विशेषता है ये मगरा भेड़ जो होते हैं उनकी प्रमुख विशेषता है, ठीक है। शरीर का रंग सफ़ेद होता है और आंखों के चारों ओर भूरे रंग का घेरा होता है, ठीक है, भूरे रंग का घेरा और सफ़ेद शरीर होता है इनका, ठीक है। तो ये नस्ल है भेड़ की मगरा। फिर बात करते हैं पेल्ट उत्पादन के लिए भेड़ की सर्वोत्तम नस्ल कौन सी है? तो यह है कराकुल, ठीक है। पेल्ट जो होते हैं वो भेड़ के बच्चों को कहा जाता है पेल्ट। तो उत्पादन के लिए जो है वो भेड़ की सर्वोत्तम नस्ल हो जाएगी कराकुल। ऊँट अरेबियन ऊँट का वैज्ञानिक नाम क्या है? अरेबियन जो ऊँट होता है उसका वैज्ञानिक नाम क्या है? तो अरेबियन ऊँट का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा कैमेलस ड्रोमेडेरियम, ठीक है। फिर बात करते हैं ऊँट की दो थुएँ वाली प्रजाति कौन सी है? तो जिसे एशियन ऊँट कहा जाता है, तो उनका वैज्ञानिक नाम हो जाएगा कैमेलस बैक्ट्राइन, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बैक्ट्राइन, कैमेलस बैक्ट्राइन ऊँट की थुए वाली प्रजाति है एशियन ऊँट, ठीक है। और अरेबियन ऊँट की बात करें तो उन्हें कैमेलस ड्रोमेडेरियन कहा जाता है, ठीक है। और भैंस की बात करें तो भैंस का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा बुबेलिस बुबेलिस, ठीक है। गाय का क्या नाम है? तो गाय का हो जाएगा बॉस इंडिकस और बॉस टॉरस, ठीक है। बॉस टॉरस जो विदेशी नस्लें होती हैं उनको कहा जाता है और बॉस इंडिकस अपने भारत की है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दोस्तों, आपका साथ बनाए रखें और लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।